हाई आपके साथ मैं हूँ सुर्भी शर्मा इंडिया टीवी यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं दूसरी बार चला अफगानेस्तान में तालिबान के सरकार गठन का प्लाना बगले हफते होगा सरकार का गठन तालिबान के प्रवक्ता ने का तालिबान अपने दम पर सरकार बना सकता है लेकिन हम समाज के सभी वर्गों की बराबर भागिदारी चाहते हैं पंशीर पर कबजा करने के फिराक में पहाड पर चड़े तालिबानी लड़ाके रेजिस्टन्स पोर्स की चंगुल में फंसे सूत्रों के मताबिक रेजिस्टेंस पोर्स ने पहार के हिस्से में धमाका कर घाटी की सड़क बंद कीत हजारों तालिबानी लड़ाकों के भसने की खबर तालिबान से पाकिस्तान के रिष्टे का मिला बड़ा सबूत मुला बरादर के पास पाकिस्तानी पासपोर्ट होने का खुलासा अमररल्ला साले ने पंशीर घाटी से जारी की नई तस्वीर रेजिस्टेंस फॉर्स के कमांडों के साथ हाए नजर एहमद मसूद ने कहा पंचीर के लोग कभी नहीं करेंगे सरेंडर अपने फेस्बुक पेज पर लड़ाई जारी रखने का किया एलान सत्ता संभालने से पहले गूगल ने तालिबान को दिया जटका तालिबान सरकार को इमेल खाते किये लोग काबल में महिलाओं का लगातार प्रदर्शन जारी नई सरकार में अपने लिए मांगा राजनेते का धिकार महिलाओं के प्रदर्शन की दौरान तालिबान का असली चहरा फिर आया सामने एक महला प्रदर्शन कारी की पिकाई की European Union अपने नागरेकों को निकालने के लिए काबुल में तालीबान से करेगा संपर्क फिल्हाल तालीबान को मानेता देने से इनकार अमेरिका की विदेश मंत्री अंपनी बिंकिन पांत सितंबर को दोहा दौरे पर जाएंगे तालीबान से नहीं मिलने का है फ्लान अमेरिका ने तालिबान पर बढ़ाया दबाव अमेरिकी विदेश मंत्री को उम्मीद तालिबान निभाएगा अपना वादा अमेरिकी दौरे पर गए विदेश तचेव का तालिबान को लेकर बयान कहा भारत और अमेरिका की पाकिस्तान के आक्शन पर करीबी नजर विदेश सचेव श्रिंकला ने कहा तालेबान ने हमारे साथ बातशीत बहुत सीमेत रखी तालेबान ने भारत की चिंताओं को लेकर समवेधन शील होने के संकेत भी दिये अफगानिस्तान के आलात पर इस्टन एकनॉमिक फोरुम में बोले रूस के राश्ट्रपती पुतिन वहां मानिवे आपदा है राश्ट्रपती व्लादेमिर पुतिन के अंतराश्ट्री समुदाय से अपील अफगानिस्तान में ताजा हालात से निपटने के लिए हो एक जुट पश्यमंगाल के भवानीपुर सीट पर 30 सितंबर को होगा उप चुनाफ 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 आयोग नी किया ऐलान पश्यमंगाल में 30 सितंबर को ही होंगे जांगी पुर और समशेर गंच में भी उप चुनाफ तीन ऑक्टबर को आएंगे नतीजे टीमसी नीथा पार्ट चाटर जी ने चुनाफ आयोग के फैसले का क्या स्वागत कहा एसी ने अपने विवेक से चुनाफ कराने का लिया है फैसला दिली भोश का बयान बंगाल में मौझूदा हालात में नहीं हो सकते उप चुनाफ चुनाफ आयो को लिखे त्रोप में दी जानकारी बंगाल में बीजेपी को एक और जटका कलिया गंच के विधायक सौमीन रॉय टीमसी में हुए शामिल टीमसी में शामिल होने के बाद बोले सौमीन रॉय सीयम मम्ता बैनरजी के समर्थन के लिए टीमसी में वापस आया हूँ मुर्शीदाबाद में कॉंग्रिस कारिकर्था पर हमले का मामला बंगाल कॉंग्रिस चीफ अधीर अंजन चौधरी ने सीयम मम्ता बानरुची से कारवाई की बांग की एंसीपी चीफ शरत बवार का बयान के इंद्र सरकार विपक्षी दलों पर दबाव बनाने के लिए एडी का कर रही है इस्तमाल जार्खन विधान सभा स्पीकर के फैसले पर भारी विवाद विधान सभा में नमास पढ़ने के लिए आवंटित किया एक कमरा नमास के लिए कमरा अलोट करने पर भड़ की बीजेपी विधायक विरांची नारायन कहा विधान सभा में हनुमान चालीसा के लिए पढ़ने के लिए दें पांच कमरे आयोध्या में AIMIM के पोस्टर पर कॉंट्रोवर्सी पोस्टर में आयोध्या की जग़ फैजाबाद लिखा पोस्टर पर विवाद के बाद OVC की पार्टी की सफाई AIMIM के आयोध्या जिलाध्यक्ष ने कहा नए नाम से कोई दिक्कत नहीं पैजबाद लिखने से भड़के साधू संध हनुमानगरी के पुजारी राजुरास ने पूछा OVC को अयोध्या से चिर्ड कियो आयोध्या के संध परम्हंस आच्वारी ने की मांग सैजबाद की जगा लिखा जाए आयोध्या नाम नहीं बदला तो आयोध्या में OVC की रैली होने नहीं देंगे आपने ता हरपाल चीमा का सुखबिर बादल पर हमला कहा उनकी मांसिख हाल ठीट नहीं किसानों को बदनाम करनी की साज़ष सयुक्त किसान नोचा ने सुखबिर बादल के बयान की निंदा की कहा किसान کसी से डरते नहीं अपनी जुबान पर लगाम लगाएं अकाली दल प्रमुक सुक्बीर बादल का एलाम सिकंदर सिंग मलूका पंजाब के रामपुरा फुल सीट से लड़ेंगे चनाव मायावती बोली ब्राम्भन समाज तेजी से बस पाकी साथ जोड रहा है मायावती ने कहा दोजार बारक की तरह बीएस पी को हराने के लिए सब ही दल हुए एक जुट बीजेपी का पूर्फ की अखिलेश सरकार पर निशाना लिखा वियापारियों को रहे रहता था जान का खत्रा माफियाओं को देना पड़ता था चड़हावा अखिलेश यादव का योगी सरकार पर पलटवार गोरखपुर में सांट की लड़ाई का विडियो शेयर किया लिखा रंग दिखा रही कूसंगती ग्री मंत्रे आमें च्छा से मिले योपी के डिप्टी सीम केशफ प्रिसाद मौरे लिखा विधान सभा चुनाव के संबंद में मार्ग दर्शन मिला आसमगर में सुहिल देव भारती समाज पार्टी के चुनावी सभा ओपी राजबर्णी के आकारिकरताओं को संबोधित मुझफर नगर में रवेवार को किसानों की बड़ी महा पंचायत राकेश टे कहत का दावा पांच लाग से जादा किसान आएंगे राकेश टेकेट ने कहा यूपी के अलावा बाकी राज़ों से भी आएंगे किसान महा पंचायत में मंच से 20 लोग बोलेंगे मुझफर नगर में किसान महा पंचायत के लिए भारी सुरक्षा पी एसी के चैए और रापिड आक्चिन फोर्स की दो कम्पनिया होंगी तेनाद किसानों के महा पंचायत पर बोले यूपी के डीजेपी जहां जहां से किसान आ सकते हैं उन रास्तों पर सुरक्षा व्यवस्था चुस्त है पंजाब सरकार को किसान मोर्चा ने बीचेताव ने कहा किसानों के खिलाफ दर्च केस वापस ले नहीं तो रज्जम में माहौल खराब होने पर जमान किसान जमेदार नहीं जन आशिरवाद यात्रा पर बीजेपी नी की प्रेस कॉन्फरेंस का जन आशिरवाद यात्रा उम्मीद से ज़ादा सफल रही बीजेपी ने कहा 2000 कारेक्रम और 18000 किलोमीटर यात्रा का था लक्षे 5000 कारेक्रम हुए और 24000 किलोमीटर से ज़ादा की यात्रा सुधान शुत्रिवेदी बोले जन अशिरवाद यात्रा की सफलता पी-म के लिए जनता का विश्वास और प्यार 5-7 सितंबर को गोवा दौरी पर जाएंगे राश्टपती रामनात कोविन पी-म मोदी के जन्म दिन पर 17 सितंबर से बीजेपी शुरू करेगी सेवा और समर्पन अभ्यान 17 सितंबर से 7 अक्टूबर तक चलेगा अभ्यान हर साल पी-म के जन्म दिन को सेवा सपताह के रूप में मनाती आया बीजेपी इस बार देश भर में अलग-अलग कारिक्रम करेगी आयोजित पी-म मोदी सितंबर के आखरी हफ़ते में कर सकते अमेरिका का दौरा आधिकारिक पुष्टी नहीं पी-म मोदी के अमेरिकी दौरे की तैयारिया लेकिन जारी है 23 से 24 सितंबर को हो सकता है दौरा 12 तोर अमेरिका के बीच इस साल नवंबर में होगा 2 प्लिस टू डायलॉग दोनु देशों के विदेश और रक्षा मंत्री होंगे शामिल दिली में पुलिस अनुसंधान और विकास ब्योरो के कारिकरम में शामिल हुए ग्रीमंत्रे आमिच शाह सिल्वर मेडलिस मीराबाई चानू को किया सम्माने कारिकरम में बोले शाह कहा कानून विवस्था के बिना सफ़ल नहीं हो सकता लोगतंत्र समझोजते के बाद ग्री मन्त्रे आमिछ विकास के लिए 5 जानों में 1,000 करोड रूपे खर्च किये जाएंगे ग्री मन्त्रे आमिछ शानने कहा कार्बी आंगलों समझोते को इतिहास में सुनहरे अकशरों में लिखा जाएगा असम के सीएम हिमंत बिस्व सर्मा ने जताई उम्मीद समझोते से कारभी अंगलोंग इलाके में अब आएगी शान्ती हिमंत बिस्व सर्मा ने कहा आत्म समर्पन करने वाले एक हजार उग्रबादियों के पुनरबास के लिए किया जाएगा काम लिबरेशन फ्रेंट के प्रतिनिधी प्रदीब तेरांग ने कहा कारभी अंगलोंग समझोते से हमारी 90-95 प्रतिशत मांगें पूरी हो जाएगी अगले दो महीने में करीब 70 केंद्रे मंत्री जमो कश्मीर का कर सकते हैं दौरा विकास कारियों का लेंगे जायजा पंचाब में बटाला को अलग जिला बनाने की मांग दो मंत्रियों ने कैप्टिन अमरंदर सिंग को लेखा पत्र ड्रग्स केस में जेल में बंद अभिनी था अर्मान कोली को कोट से लगा जटका जमाना तर्जी होई खारिज दिली पुलिस के एरपोर्ट यूनिट ने निन्यान पे एजिंस को किया गिरफतार पासपोर्ट और वीजा की धोका धड़ी में शामिल थे गाजयबाद में घर में घुसकर महला पर सिर्फिरे ने किया चाकू से हम लागम भीर हालत में किया ग्या भड़ती पूरे के लूनावला में गौवंश तसकरी का लाइब विडियो आया सामने पहले खिलाया नशीला खाना फिर गाड़ी में भर कर फरार हुआ तसकर मुंबाई पूलस ने बच्चा चोरी करने वाले गिरों का किया भांडा फोर्ड एक महला समेच चार आरूपी गिरफतार मुंबाई पूलस ने चोरी हुए बच्चे को तैलंगवाना से बचाया गिरों बच्चे को चुरा कर दूसरे राज्चों में भीजा करते थे महराश्ट्र के बोईसर में एक फाक्टरी में विस फोट के बाद लगी भी शना अगाद से में एक शक्स की मौत मथुरा में पुलिस और बदमाशों के बीच एंकाउंटर एक लाग का इनामी बदमाश घायल शाजहाँपुर में पुलिस ने एकरोट बीस लाग कीमत के ड्रग्स किये बरामत दो आरोपी गिरफतार यूपी के महोबा में सोला साल की बच्ची से रेप का मामला पुलिस ने तीन लोगों को किया गिरफतार मुंबई के बोरीवली में इमारत की सात्वी मंजल में लगिया दमकल की टीम ने पाया काबू अरुनाचल प्रदेश के चांगलांग में 4.4 तीवरता के भूकम्त के जटके महसूस किये गए केंद्रे मंतरी स्मृती रानी ने जगदीशपुर के ट्रॉमा सेंटर सामुदा एक स्वास्त केंद्र में किया उक्सिजन प्लांट का उधगाटन अमेठी मिस्मृती रानी का कॉंग्रिस पर हमला कहा 70 साल में जो नहीं हुआ वो हमारी सरकार ने थोड़े ही समय में कर दिखाया आंटी कोविट वाक्सिनेशन को लिखर केंद्रिस पास्त सचेब राजेश भुशर ने नौर्थीस्ट और केंद्रिशासर प्रदेशों के साथ की बैठक बैठक में राजेश भुशर ने 18 प्लस लोगों के ठीका करेंट पर फोकस करने को कहा 60 प्लस वाले लोगों के वाक्सिनेशन पर भी ध्याना कर्शत किया देश में 24 गंटे में 42,618 से जादा नए कोरुना के मामले 330 मरीजों की गई जान अंध्र प्रदेश में कोरुना के 1502 नए मामले बीटे 24 गंटे में 16 लोगों की मौत दिली में कोरुना के 55 नए मामले राजे में कोरुना से अब तक 25,000 से जादा मौत पश्चे मंगाल में कोरुना के 700 से जादा नए मामले 8 लोगों की वई मौत केरल मेइ कोरोना सिंक्रिमन्ट पे बोली केरल बीजे पी चीफ, राज्जे सरकार कोरोना कंट्रूल करने में विप्छल करनातक के कानून मेंत्री का बयान COVID नियमों में धेल देने पर c.m. एक दो दिन मिलेंगे फैसला करनाटक सरकार का सितंबर महीने में रोज़ाना पांच लाख लोगों को एंटी कोविटी का लगाने का लक्ष सीएम बसवराज बोमाई का एलान कोरोना की तीसरी लहर के आशुंका की मदे नजर तैयारियों में जुटी करनाटक सरकार 140 करोड रुपए की दवायां खरीदेंगी मुंबई पुरे भारत में कोविट-19 वाक्सीन की एक करोड से ज़ादा डोज लगाने वाला पहला जिला बना महराश्ट्र में MNS नी की मंदर खोलनी की मांग घाटकोपर में हनुमान मंदर के बाहर आर्ती और पूजा पाठ किया MNS उपाध्यक्ष ने उधफ सरकार की नियत पर उठाई सवाल कहा शहर में बार, होटेल खोलने के लिए नहीं फैल रहा कोरोना तो मंदिर खोलने से कैसे होगा कोरोना महाराश्ट में बीजे पिकारे करताओं कि कोविड नियमों के उलंगहन प्रबोले शरत पवार की इंद्र सरकार के आदेश का पालन करे यूपी सरकार ने मदर्सा खोलने की दी अजाज़त कहा कोविड नियमों का हो सकती से पालन तुर्की सरकार का फैसला भारत से तुर्की जाने वालों को 72 घंटे की भीतर की आर्टी पीसियार रेपोर्ट देखानी होगी कोरोना टेस्स रिपोर्ट नहीं दिखाने वालों का होगा कारिंटीन वाक्सीन ले चुके लोगों को मिलेगी छूट फिरोजबाद के जिला अस्पताल में रहसे में बुखार से करीब 400 से जादा बच्चे भरती अस्पतालों में बेड पढ़ रहे कम फिरोजबाद के जिला अस्पताल में 200 और नए बेड लगाए गए 600 नए बेड लगाने का काम अभी जारी गुंडा में वाइरल फीवर का कहर 50 से जादा बच्चों का जिला अस्पताल में चल रहा है इलाज जिले में बुखार से 4000 के जादा मामले वारांसी में डेंगो का कहर बीएचियो के आसपास के पांच महलों को डेंजर जोन घूशित किया किया सीम योगी आदितिनाथ ने सिधार्तनगर माराजगंज और गुरतपुर का किया हवाई सर्वेक्शन बाढ़ के हालाद करिया जायजा नौगर में बाढ़ पेड़तों से मिले सीम योगी बच्चे को गोद में उठाकर किया दुलार हवाई सर्वे के बाढ़ योगी ने कहा बाढ़ से सिधार्तनगर जिले की पांच तहसील हैं प्रभावित योगी बोले क्षधिगरस्त मकानों वाले परिवारों को ततकाल मुआफजा दिया जाएगा और जिनके मकान बह गए उन्हें मकान दिया जाए चीन के मौसम वभाग ने कई इलाकों में येलो अलर्ट जारी के आप हारी बारिश का अनुमान जताया अमेरिका के न्यू जर्सी में तुफान इडा ने छोड़ी तबाही के निशान तुफान में अब तक 23 लोगों की हो चुकी है मौत दक्षणी कैनडा में दो कारगो ट्रेन में टकर एक क्रू मेंबर घायल 16 डबे पटरी से उत्रे क्यो पारलंपिक में भारत ने जीता एक और गोल्ड मेडल मनीश नर्वाल ने पीफोल मिग्स 50 मीटर निशान बाजी में लगाया स्वर्निम निशाना दो पहले दोनों पधध भारत के खाते में पीम मोदी ने गोल जीतने पर मनीश नर्वाल को दी बधाई कहा उनका स्वाइन पदक जीतना भारते खेलों के लिए एक विशेश्क चान सिंगराज के सिल्वर मेडल जीतने पर वल्लब कर में उनके घर में जश्न परिवार वालों ने मनाया जश्न नौईडा के डीम सुहास एलवाई ने भी पारलम पे खेलों में कम सिकम अपना एक सिल्वर मेडल जीतना तै किया SL4 मुकारले के फाइनल तक पहुँचे सुहास एलवाई के फाइनल में पहुचने पर बोली उनकी पत्नी रितु सुहास आज के दिन के लिए उनकी बरसों की मेहनत है बादमिंटन के सेट सिक्स पुरुष सिंगल्स में कृष्णा नागर ने भारत की उम्मीदों को रखा कायम ब्रिटन के खिलाडी को हराकर फाइनल मिल्ट बनाई जगा बादमिंटन पुरुष एकल SL3 में मनुच सरकार ने भी दिखाया दम कांसे पदक अपने नाम किया पेमोधी ने प्रमोध भगत और मनुच सरकार को दी जीत की बधाई राष्टपती रामनाथ कोविन ने भी प्रमोध भगत को दी बधाई कहा प्रमोध ने गर्फ से भार्तियों का सरूचा किया वीपा मलिक ने भी प्रमोध भगत और मनुच सरकार को दी बधाई कहा आज का देन अमारे खिलाडियों के नाम रहा सिल्वर मेडल विजेता मर्यपन थंगावे लू को किया घ्या सम्मानित के इंद्रे खेल मंचान राक्ठा कुरने किया सम्मानित इंग्लिंड के खिलाफ चौथी टेस्ट की दूसरी पारी में भारत की अच्छी शुरुआत एक विकेट के नुकसान पर बना 112 ट्रंग, 63 ट्रंग के बढ़हत तीसरे दिन का खेल जारी